Welcome to Carb Academy. In this video class six mathematics chapter three का Playing with numbers में Exercise 3.1 को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है write all the factor of the following numbers, यानी जो इसमें नंबर गिवन है हमारा, इन सारे को फैक्टर्स फाइंड करना है। All the factors, all the factors का मतलब क्या हुआ, आइए आपको समझाते हैं। ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, घबराना नहीं है, बहुत ही आसान है। फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट क्या है, 24। अभी जो 24 है ना, 24 में कौन कौन से नंबर से ये डिविजल हो जाएगा, तो देखो 24 जो है ये 1 से भी डिविजल होगा, होगा ना, 1 से भी हो सकता है, 2 से भी हो सकता है, 3 से भी हो सकता है, 3 एट जा 24, 4 से भी हो सकता है, 5 से नहीं होगा, 6 से भी हो सकता है, 7 से नहीं होगा, 8 से भी हो सकता है, 12 से भी हो सकता है, और लास्ट में 24 यानी खुद से भी हो सकता है। तो ये जो 24 है, जिन जिन नंबर से ये डिविजल होगा, समझो कि वो क्या होगा, हमारा फैक्टर होगा। क्या होगा, फैक्टर होगा। समझ में आई बात, समझ में आई ना? तो फैक्टर इसी को बोलते हैं। ओके, और साथ में इसका सेकंड देखता हूं, सेकंड है 15, सेकंड है 15, 15 है। अब जो हमारा 15 है ये कौन कौन नंबर से ये डिविजल होगा, 1 से तो होगा ही, 3 से होगा, 5 से होगा, 6 से होगा नहीं, 7 8 9 10 11 12 डायरेक्ट ये 15 से ही हो सकता है। तो यही हमारे ऑल फैक्टर होंगे। इसका थर्ड देखते हैं, थर्ड क्या है, थर्ड 21 है। अब 21 कौन कौन से नंबर से डिविजल होगा, 1 से होगा, 2 से नहीं होगा, 3 से होगा, 4 से भी नहीं, 5 से भी नहीं, 6 से भी नहीं, 7 से हो जाएगा। उसके बाद 8 9 10 11 12 किसी से नहीं, डायरेक्ट 21 से ही होगा। जिस नंबर से डिविजल होगा बस उसको लिख देना है, वो हमारा ऑल फैक्टर होता है। 27 है, अब 27 कौन कौन से नंबर से होगा, 1 से होगा, 3 से होगा, 5 4 से तो होगा नहीं, 6 से भी नहीं, 7 से भी, 9 से होगा, और उसके बाद डायरेक्ट 27 से ही हो सकता है।
फाइव देखते हैं, आपको इसमें ए बी सी डी करके दिया है ना, तो फाइव को हम लोग ई बोलते हैं, ठीक है। ई है हमारा ट्वेल्व, इसको आप ए बी सी कर लो, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। ट्वेल्व कौन कौन से नंबर से होगा? वन से होगा, टू से होगा, थ्री से होगा, फोर से होगा, सिक्स से होगा और ट्वेल्व से होगा, ठीक है। ई के बाद एफ देखो, एफ है ट्वेंटी, वन से होगा, टू से होगा, फोर से होगा, फाइव से होगा, टेन से होगा और डायरेक्ट ट्वेंटी से होगा। एफ के बाद जी एटीन है। अब एटीन आप बताओ, वन से होगा, कहोगे सर टू से होगा, थ्री से होगा, सिक्स से होगा, नाइन से होगा और डायरेक्ट एटीन से भी होगा। जी के बाद एच ट्वेंटी थ्री है। अब ट्वेंटी थ्री देखो, एक वन से हो सकता है और एक ट्वेंटी थ्री यानी खुद से हो सकता है और किसी नंबर से नहीं कट सकता। एच के बाद आई देखो थर्टी सिक्स है। थर्टी सिक्स कौन से नंबर से होगा? एक तो वन से होगा, टू से भी हो सकता है, थ्री से भी, फोर से भी, सिक्स से भी, एट से नहीं होगा, नाइन से हो सकता है, ट्वेल्व से हो सकता है और उसके बाद एटीन से हो सकता है, उसके बाद थर्टी सिक्स डायरेक्ट खुद से ही। तो ये जो हमारे नंबर है आया है, सारे फैक्टर होंगे इनके। फैक्टर, ऑल फैक्टर किसको बोलते हैं? जो नंबर का पूछा गया होगा वे नंबर जिन जिन नंबर से डिविजन हो सकता है वो सारे नंबर ऑल फैक्टर होंगे उन नंबर का, ठीक है। क्वेश्चन वन हमारा कंप्लीट होता है। क्वेश्चन टू है राइट फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स ऑफ। देखो इस क्वेश्चन को हम पहले से लिखे हैं, राइट फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स। और फाइव मल्टीपल्स का मतलब क्या हुआ इसको समझो। पहले तो मल्टीपल्स का मतलब होता है टेबल, आप लोग टेबल पढ़ते हो ना, उसी को बोला जाता है मल्टीपल्स। ये फर्स्ट फाइव, फाइव मल्टीपल सिर्फ कहेगा तो फाइव मल्टीपल्स तक जाएंगे। ये बोला है फर्स्ट, फर्स्ट मतलब स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग फाइव का मल्टीपल कहाँ से होता है? फाइव से। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। यानी फर्स्ट फाइव टाइम्स बोला है, फर्स्ट फाइव मल्टीपल बोला है, तो हमने फर्स्ट फाइव तक ही लिखेंगे। मल्टीपल्स का मतलब टेबल होता है। अब एट का बोला है ना, क्या फर्स्ट फाइव स्टार्ट करो, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी।
नाइन का है तो नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एट्टीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। मतलब जितने टाइम्स बोलेगा उसको टेबल लिख देना है, आपका काम हो गया, ठीक है। और मल्टीपल्स में कुछ नहीं होता। अब ये देखो, match the item in column one and column items column two. देखो इसमें क्या है, कलम वन गिवन है और कलम टू गिवन है, अब दोनों को मैच कराना है। तो multiples of eight, multiples of eight इसमें कौन हो सकता है, सिक्सटीन। तो ए को लाओ थर्ड में, ठीक है, ए को हमने थर्ड में ला दिया। मल्टीपल्स ऑफ सेवन, सेवन का मल्टीपल्स कौन आएगा, थर्टी फाइव आएगा, इसको कर दो। Multiples of seventy, multiple of seventy किसके होता है, इसका भी हो जाएगा, यानी फर्स्ट का हमारा सी भी हो सकता है, फर्स्ट का सी भी हो सकता है, दोनों होगा, ठीक है। Factor of thirty, factor of thirty किसका होगा, देखो फिफ्टीन, फिफ्टीन हो जाएगा ना फैक्टर थर्टी का, क्योंकि फिफ्टीन का टेबल में थर्टी आता है, एंड डिवीजन हो जाएगा। फैक्टर ऑफ फिफ्टी कौन सा होगा, ये होगा, फाइव का ई हो जाएगा। अब बोला है factor of twenty, factor of twenty किसका हो जाएगा, इसका हो जाएगा, ये देखो, समझ में आया। तो ये था हमारा क्वेश्चन जो कि आप लोग को समझ में आ गया। कन्फ्यूजन की बात ये है कि ये सर दोनों किसके कैसे हो गया, तो दोनों भी हो सकता है, क्योंकि इसमें फाइव दिया, इसमें सिक्स, एक ज़्यादा दिया है ना, तो दो तो कहीं ना कहीं मिलेगा ही मिलेगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री और कंप्लीट। अब देखो आपका क्वेश्चन फोर लास्ट है, find all the multiples of nine up to hundred. देखो अब इसका मतलब समझो पहले, मल्टीपल्स का मतलब होता है जिसका पूछा जाएगा उसका टेबल पढ़ दो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नाइन का टेबल पढ़ देंगे। अप टू हंड्रेड मतलब हंड्रेड से नीचे ही होना चाहिए, ज़्यादा नहीं। जहाँ तक चला जाए हंड्रेड तक आपको हंड्रेड से कम तक ही पढ़ना होगा। यदि ये हंड्रेड नहीं रहता तो आप पढ़ते जाते, आपका पेज खत्म हो जाता, लेकिन ये ख़त्म नहीं होता, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का क्या होगा, नाइन का टेबल, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा thirty six, thirty six, nine five जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन जा नाइन जा एट्टी वन, नाइन टेन जा नाइन्टी, नाइन इलेवन जा नाइन्टी नाइन। ओके, तो हमने नाइन्टी नाइन तक गया, क्यों, क्योंकि हंड्रेड से कम होना चाहिए। तो ये था नाइन का मल्टीपल्स। यदि ये हंड्रेड नहीं रहता तो आप चलते जाते चलते जाते आपका पेज खत्म हो जाता, लेकिन ये क्वेश्चन खत्म नहीं होता, इसका आंसर खत्म नहीं होता, ठीक है। लेकिन हमें दिमाग से क्वेश्चन दिया गया है कि हंड्रेड तक ही लिखो, ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है, ठीक है। तो ये था हमारा नाइन का मल्टीपल्स अप टू हंड्रेड। आपसे जब भी किसी का मल्टीपल पूछा जाता है तो आप टेबल उसका लिख दिया करो, हो जाएगा काम आपका, ठीक है।
तो इसी के साथ हमारा 3.1 कंप्लीट होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर जरूर करना। Thank you so much.